Books That Speak में आप सभी का स्वागत है। Zahra की Dadima की नाक आम नाकों से जरा अलग है। उसमें ऐसी ऐसी खुशबुएं पकड़ी जाती है जिनकी भनक किसी को नहीं होती। Zahra भी अपनी नाक को उसी तरह खास बनाना चाहती है। सो Dadima के साथ वो निकल पड़ती है इत्र की खुशबू में सने हुए बहुत पुराने समय की ओर। कहानी का शीर्षक है नाकों की शहजादी। Original story The Nose of All Noses by Pratham Books. कहानी लिखी है Meera Ganapathi, चित्रांकन Nancy Raj, हिंदी में अनुवाद Swagata Sen Pillai. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. Zahra की Dadima की नाक कुछ ज्यादा ही बड़ी थी। सच में देखने लायक सुंदर चीज। न केवल वो बड़ी थी बल्कि उस पर एक बड़ा सा मस्सा भी था, शायद इसलिए ताकि वो कभी किसी की नजर से छुपी ना रहे। Zahra की अपनी नाक उसके सामने कुछ नहीं। Dadima, आपकी नाक इतनी बड़ी क्यों है? Dadima के खिलखिलाने से पहले उनकी नाक जरा थरथरा उठती है। अरे Zahra, मेरी नाक तो लाखों में एक है। उसमें ऐसी ऐसी खुशबू पकड़ी जाती है जो तुम सोच भी नहीं सकती। सुनकर अविश्वास से Zahra की आंखें बड़ी बड़ी गोल गोल सी हो गई। जैसे कि अभी मैं हवा की खुशबू से बता सकती हूँ। Dadima आंखें बंद करती है, उनकी नाक और छाती फूल जाती है, नथुने बड़े हो जाते हैं। हम्म, तुम्हारी अम्मी दोपहर के खाने में बिरयानी बनाने वाली है। पड़ोस वाली ने बालों के लिए मेहंदी पीसी है और बिल्ली ने अभी-अभी खुद को हल्का किया है। हम्म, हम्म, Zahra भी इन राजों को सूंघने की कोशिश करती है। आप मुझे ये जादू सिखाएंगी Dadima? Dadima मुस्कुराती है। जब मैं छोटी थी मेरी नाक को सूंघने की आदत पड़ी थी मेरे पिताजी की इत्र की पुरानी दुकान पर। तुम चाहोगी तो तुम भी अपनी नाक को सिखा सकती हो। Dadima अपने ड्रेसिंग टेबल पर रखी हुई एक पुरानी कांच की शीशी उठाती है। धूल से ढकी होने के बाद भी सूरज की रोशनी में उसमें हीरे सी चमक है।
ये पुरानी delhi की सबसे पुरानी दुकानों में से एक दुकान की है, जहाँ जवाहरात के साथ इत्र के शौकीन लोगों को इत्र बेचे जाते हैं। Dadima ने फुसफुसा कर कहा, एक सांस लो और देखो तुम्हारी नाक तुम्हें कहाँ ले जाती है। Dadima शीशी का ढक्कन खोलकर Zahra के नाक के पास ले आती है। हम्म। Zahra के सांस लेते ही उसकी नाक में धूल चली जाती है और अच्छी आराम से थोड़ा वक्त लो और कल्पना करो। Zahra एक धीमी और गहरी सांस लेती है। हम्म, जब वो आंखें बंद करती है, उसकी नाक फूल उठती है, नथुने चौड़े हो जाते हैं और छाती फूल जाती है, बिल्कुल Dadima की तरह। हम्म, और यूं ही उसे प्यारी ताजे फूलों की खुशबू आती है। उन फूलों से उसे कई त्योहार और बगीचे याद आते हैं। जब Zahra ने आंखें खोली, वो एक बागीचे में थी। मीलों तक वहां क्यारियों में गुलाब के अलावा कुछ नहीं था। मुंबई की दोपहर कहीं खो गई थी। अभी तो सूर्योदय का समय था और कुछ लोग बगीचे में गुलाब तोड़ रहे थे। तुमने जो सूंघा वो रूह ए गुलाब है, कनौज के बगीचे के गुलाब से बनी हुई सुगंध, Dadima बताती है। Dadima और Zahra चुपके से एक ईंटों से बने हुए पुराने कारखाने तक फूल तोड़ने वालों का पीछा करते हैं। फूल वाले ईंट के भट्टे पर रखे हुए एक बड़े से तांबे के पतीले में गुलाब की पंखुड़ियों को उड़ेल देते हैं। Dadima और Zahra हैरानी से इत्र को तैयार होते हुए और नाजुक सी कांच की शीशियों में भरे जाते हुए देखते हैं। क्या रुए गुलाब ही बनता है यहाँ Dadima? Zahra उत्सुकता से पूछती है। Dadima अपने कुर्ते के तह से एक और छोटी शीशी निकालती है और Zahra आंखें बंद करती हुई नाक को पूरी तरह खोलकर नथुनों को फुलाकर सीने में दम भरती हुई लंबी सांस लेती है। हम्म, इस इत्र से उसे पहली बरसात में उठने वाली मिट्टी की खुशबू याद आती है। बरसाती सुगंध का इत्र उन्हें एक आलीशान संगमरमर के महल में पहुंचा देता है, जहां एक नवाब कांच की शीशियों के बीच बैठे हुए हैं। वो उन्हें बहुत जल्दी जल्दी सूंघते हैं और उससे भी तेजी से उन्हें उठाकर पटक देते हैं।
एक छोटा सा कमज़ोर सा इंसान उनके सामने कांपते हुए एक संदूक भरकर ऐसी ही शीशियाँ लिए खड़ा है। इनमें से कोई भी नहीं चलेगा, गुस्से में गुर्राते हुए नवाब साहब हुंकारते हैं। हमारा खास इत्र कहाँ है? तुम तो awadh के सबसे बेहतरीन इत्र बनाने वाले कहलाते हो। हुजूर, हमें पूरा यकीन है आपने यही इत्र पसंद किया था। इत्र वाला अपनी चीजों को टटोलते हुए कहता है। दुर्भाग्य से Zahra का पेट उसी वक्त गुड़गुड़ाने लगा। दोपहर के भोजन का समय हो चला था और उसे बहुत भूख लग रही थी। कौन है वहां? नवाब साहब, जिनके तेज कानों ने आवाज को सुन लिया था, गरज उठे। Zahra और Dadima के वहां से निकलने से पहले ही नवाब की नजर उन पर पड़ती है। Dadima को देखकर वो कहते हैं, दादी जी, हमने आपको यूं चोरी चोरी जासूसी करने की सजा दी होती, मगर मुझे दिख रहा है कि आपके पास बहुत ही खास नाक है। इधर आकर जरा हमारे लिए एक खुशबू चुनिए। दादी जी अपनी पुरानी शीशी को इत्र वाले शीशियों के बीच डाल देती है, फिर उसी को उठाने का बहाना करके नाटकीय तरीके से उसे सूंघती है। ऐसा लगता है जैसे उनकी नाक सुगंध से गरारे कर रही हो। हुई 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 और नवाब को एक शीशी पकड़ा देती है। जब तक नवाब साहब शीशी को सूंघते हैं, इत्र वाला, Dadima और Zahra बेसब्री से इंतजार करते हैं। यही तो चाहिए था मुझे, क्या है ये? नवाब साहब हकबकाए हुए इत्र वाले की ओर देखते हैं। रूह ए गुलाब, कनौज के गुलाबों की जान, इसी को इत्र वाले ने आपके लिए चुना है, Dadima ने उसके बचाव में आते हुए कहा। तभी उन्हें दूर से एक गुड़गुड़ाहट सुनाई देती है। गुड़गुड़ू गटर गुड़गुड़ू। वो क्या था Zahra? Dadima ने पूछा। चिंता से उनकी नाक कांपती है। वो मेरा पेट था Dadima, Zahra ने कहा। हमारा घर लौटने का समय हो गया है। किस सुगंध से घर की याद आती है Zahra? Dadima ने उससे पूछा। बिना एक पल सोचे भूखी Zahra कहती है, बिरयानी से।
मेरे पास आप लोगों को देने के लिए awadh की सबसे स्वादिष्ट बिरयानी है। खानसामा, इस बड़ी नाक वाली Dadima और इस अजीब छोटे इंसान को थोड़ी बिरयानी लाकर दी जाए। नवाब ने अपने रसोइये को हुक्म दिया। Dadima ने चुपके से एक तांबे की डिबिया को खोला, जिसमें बस एक चम्मच खुशबूदार बिरयानी थी। दोनों अपनी आँखें बंद करती है, नथुने फूलते हैं और लंबी सांस लेने से छाती भी फूल जाती है। दोनों मिलकर लंबी सांस लेते हैं। हम्म और वो खुद को खाने की मेज पर पाते हैं, बिल्कुल मध्यान्ह भोजन के समय। इत्र फूल पत्तियों से बनी हुई सुगंध है। इसका इतिहास सालों पुराना है। कनौज को अक्सर भारत में इत्र की राजधानी कहा जाता है। मुगल सम्राटों को इत्र लगाने का बहुत शौक था। मुगल सम्राट अकबर शाह द्वितीय के समय से पुरानी delhi के दरीबा कला में गुलाब सिंह जोहरी मल नाम से एक इत्र बनाने वाले ने अपनी इत्र की दुकान शुरू की थी। ये दुकान आज भी उन्हीं के परिवार वाले चलाते हैं। कैसी लगी ये खुशबूदार कहानी? हम्म मज़ा आया ना? तो ऐसी और बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए हमारा channel books that speak पर ज़रूर आइएगा। YouTube और बहुत सारे पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। मिलते हैं फिर। शुक्रिया, बाय बाय।